क्या आप लोग जानते हैं कि फुटवेयर ब्रांड बाटा को नौ हज़ार रुपये की पेनल्टी देनी पड़ गई थी क्योंकि उन्होंने एक कस्टमर को तीन रुपये का कैरी बैग देने से मना कर दिया। मना नहीं कर दिया मतलब उन्होंने कहा कि अगर आपको कैरी बैग लेना है तो इसके लिए आपको चार्ज किया जाएगा, तीन रुपये देने पड़ेंगे। और इसी से खफा होके जो कस्टमर है उसने उनके अगेंस्ट कंज्यूमर फोरम के पास कंप्लेंट की और उसके बदले में जो बाटा है उन्हें नौ हज़ार रुपये की पेनल्टी देनी पड़ी। बट ये जो इंस्टेंस मैंने आपको बताया ये पहला नहीं है, ऐसा और भी बहुत सारी कंपनीज़ के साथ हो चुका है, जैसे कि lifestyle, twenty four seven store, Reliance Trends, IKEA और भी कई सारे स्टोर्स के साथ ऐसा हो चुका है। But still I get confuse क्योंकि जब भी हम स्टोर पे जाते हैं, किसी भी स्टोर पे जाते हैं, चाहे वो शॉपर्स स्टॉप हो, लाइफस्टाइल हो या और भी कोई शॉप हो, वहाँ पर जाते हैं, जब हम सामान खरीदते हैं तो वो हमें चार्ज करते हैं उस कैरी बैग के लिए। बहुत ही कम जगह मैंने ऐसे देखा है कि वो बिना चार्ज किए हमें कैरी बैग दे रहे हैं। तो फिर सही क्या है? क्योंकि एक तरफ मैं ये केसेस सुनती हूँ जहाँ पर जो कंज्यूमर फोरम है वो इन सभी स्टोर्स पर पेनल्टी लगाती है अगर वो चार्ज कर रहे हैं, और जब हम स्टोर्स पे जाते हैं तो अभी भी हमें चार्ज किया जाता है, हमें पैसे दिए जाते हैं। तो इसका सही चीज़ क्या है? हमें पैसे देने हैं या नहीं? कहीं हमारा एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं हो रहा जब हमें चार्ज किया जाता है? तो आज के हमारे इस वीडियो में हम इसी कन्फ्यूजन को रिजॉल्व करेंगे कि इसका लीगल सिनेरियो क्या है, लॉ आखिर में क्या कहता है। तो कई सारे लीगल एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये जो प्रोसेस है, ये जो चार्ज किया जाता है, ये एक अनफेयर और इलीगल प्रैक्टिस है जो कि नहीं की जानी चाहिए। बेसिकली अगर देखा जाए कि अगर कोई भी ब्रांड, कोई भी कंपनी जो है आपको चार्ज कर रही है एक ऐसे बैग के लिए, एक ऐसे कैरी बैग के लिए जिस पर उनकी कंपनी का लोगो है, तो वो आपको चार्ज नहीं कर सकते। वो आपको एज एन एडवर्टाइजमेंट यूज़ कर रहे हैं और इसके लिए आप उन्हें पैसा दे रहे हो, तो वो गलत है। अगर उन्हें देना भी है, अगर उन्हें चार्ज भी करना है, तो वो सिर्फ एक ऐसे बैग के लिए चार्ज कर सकते हैं जिस पर उनकी कंपनी का लोगो नहीं होना चाहिए। तो ये एक डिबेट है जो काफ़ी सारे जो लॉ प्रोफेशनल्स हैं वो आर्ग्यूमेंट करते हैं, आर्ग्यू करते हैं कि ये सही प्रैक्टिस नहीं है। बट ये जो पूरा कन्फ्यूजन है ये स्टार्ट कैसे हुआ? क्योंकि मुझे याद है जब बचपन में जब हम कहीं पे भी लेने जाते थे, कोई भी सामान लेने जाते थे, तो एक या दो दो कैरी बैग मिलते थे, वो भी फ्री के। कितने सारे लोगों के घरों में जो गद्दा है उसके पीछे बहुत सारे प्लास्टिक के कैरी बैग्स मिलेंगे। बट ये सारा सिनेरियो चेंज हो गया 2011 में, क्योंकि 2011 में आ गया प्लास्टिक वेस्ट रूल्स, जो कि ये मैंडेट देता है कि जो रिटेलर्स हैं वो प्लास्टिक बैग्स नहीं प्रोवाइड कर सकते फॉर फ्री। और ये सब इसलिए किया गया था ताकि जो वेस्टेज होती है उसे कम किया जा सके, उसे कंट्रोल किया जा सके। लेकिन ये जो लॉ था वो बहुत ही पुअरली फ्रेम्ड था, उसे ढंग से नहीं बनाया गया था। और इसी वजह से जो रिटेलर्स हैं, जो शॉपकीपर्स हैं, उन्होंने ना सिर्फ प्लास्टिक बैग पर बल्कि पेपर बैग को भी चार्ज करना शुरू कर दिया। यानी जो लॉ था, जो रूल था, वो ये था कि जो प्लास्टिक बैग्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो प्रोवाइड ना किया जाए फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट। अब जब रिटेलर्स को इस लॉ के बारे में पता किया तो उन्होंने क्या किया कि एक तो प्लास्टिक तो चलो नहीं देनी, वो तो सही बात है, लॉ कह रहा है, इसके अलावा जो पेपर बैग्स हैं उन्होंने उसको भी मना कर दिया कि अच्छा ये भी फ्री में नहीं देना और इसे देने के लिए हम चार्ज करेंगे, जबकि लॉ के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था। इसी वजह से अमेंडमेंट किए गए इन 2016। अब 2016 के जो अमेंडमेंट्स हैं वो क्यों किए गए? ताकि जो 2011 के अंदर लॉ आया था उसका मिसयूज़ ना हो। तो इसी वजह से 2016 के अंदर प्राइसिंग गाइडलाइंस जो हैं वो इंट्रोड्यूस की गई फॉर plastic bags, और इसी वजह से जो स्टेट्स थे उन्हें डिटरमाइन करना होता था charges based on the cost and waste management needs. तो जो इसका भी जो एनफोर्समेंट था, यानी इन अमेंडमेंट्स का भी जो एनफोर्समेंट था वो अगेन फेल हो गया, क्योंकि जो कस्टमर्स थे वो अभी भी खुश नहीं थे, क्योंकि अभी भी क्या हो रहा था, जब वो कुछ भी खरीदने जाते थे तो उनको जो है चार्जेस लगाए जाते थे, फ़ी लगाई जाती थी on paper and cloth bags. और इसके फेलियर की वजह से वापस 2018 के अंदर एक और अमेंडमेंट आया। इस अमेंडमेंट में क्या किया, जो प्राइसिंग का सेक्शन था वो ही हटा दिया गया था कि प्राइस लगेगा नहीं लगेगा, चार्ज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इस बारे में जो लॉ है वो कुछ कहता ही नहीं है। तो इसका फ़ायदा भी रिटेलर्स ने उठा लिया। उन्होंने कहा कि जब लॉ कुछ कह ही नहीं रहा है तो हम तो चार्ज करेंगे फीस, हम तो पैसे लेंगे for charging this, for giving this carry bag. और इसके लिए उन्होंने एक और रीज़न दिया, वो रीज़न था पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल। क्योंकि इस पूरे इशू का ओरिजिन क्या था कि जो plastic bags दिए जा रहे हैं इस वजह से एनवायरनमेंट ख़राब होता है, इतना जो है वेस्ट वो बढ़ रहा है। तो जो रिटेलर्स हैं, जो शॉपकीपर्स हैं, उनका क्या कहना है कि हमारे पास क्या है, पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल। इस प्रिंसिपल का मतलब ये होता है कि जो भी इंसान पॉल्यूशन क्रिएट करता है उसके लिए उसी को पैसे देने पड़ते हैं। ये जो प्रिंसिपल है वो इंडस्ट्रीज़ के लिए भी एप्लीकेबल है, कंपनीज़ के लिए भी एप्लीकेबल है। तो वो ही प्रिंसिपल उन्होंने कस्टमर्स पे भी अप्लाई किया कि क्योंकि ये सब बैग्स, plastic bags लेने की वजह से जो है, जो कस्टमर्स हैं वो कचरा फैला रहे हैं, वो वेस्टेज बढ़ा रहे हैं, इसी वजह से उन्हीं को इसके पैसे देने पड़ेंगे। तो ये प्रिंसिपल लगा के वो अभी भी जो है कस्टमर्स पर ये जो प्राइसेस हैं वो चार्ज कर रहे हैं। जबकि जो रूल 15 है of the plastic waste management amendment rules 2018, वो स्पेसिफिकली एड्रेस करता है the pricing of plastic bags और उसको ओमिट कर दिया गया है। तो इस रूल 15 को ओमिट कर दिया गया है और इसके बाद जो वेंडर्स हैं, जो रिटेलर्स हैं, they are not permitted to impose a price on bags. और अगर कोई भी ब्रांड जो है वो इस रूल को, इस रूल 15 को वायलेट करता है तो consumers के पास ये राइट है कि वो कंज्यूमर फोरम के पास कंप्लेन फाइल कर सकते हैं under section 12 of the consumer protection act for unfair trade practices. तो अब आपका आपके सवाल का जवाब मिल गया है। जी हाँ, जो कंपनीज़ हैं जो ये रिटेलर्स हैं, शॉपकीपर्स हैं, वो हमें इन बैग्स के लिए, इन पेपर बैग्स के लिए चार्ज नहीं कर सकते। लेकिन क्योंकि ये जो पूरा प्रोसेस है, जो लीगल प्रोसेस है, वो इतना लेंदी है, तो लोगों को क्या लगता है, जो कस्टमर्स है उन्हें क्या लगता है कि अच्छा ठीक है तीन रुपये दो या बारह रुपये दो और बैग ले लो, अपना सामान ले लो। जबकि बहुत सारे लोग अब अपना जो बैग है उसे भी कैरी करना शुरू कर दिया। It's a good practice, we should do, क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट को हार्म है। लेकिन अगर मैं लॉ की बात करूं तो जो रूल 15 है वो स्पेसिफिकली ये कहता है कि जो रिटेलर्स हैं, जो शॉपकीपर्स हैं, वो कस्टमर्स को चार्ज नहीं कर सकते, और अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो कस्टमर्स के पास ये राइट है कि वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का जो सेक्शन 12 है उसके अंदर कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। So this was all about कि हमें कैरी बैग के लिए चार्ज करना चाहिए या नहीं, हमें चार्ज किया जा सकता है या नहीं। I hope this information was helpful to all of you. Please do Like, Share and Subscribe to my channel. Thank you.